Hello friends, welcome to Vidhi's cooking. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी ऐसा kitchen king masala. ये एक मसाला आप सारी सब्जियों में डालिए, पाव भाजी में डालिए, छोले में डालिए, किसी भी तरह की करी में आप डाल करके खाइए, बहुत ही टेस्ट को एनहांस कर देता है। आपकी सब्जी या जो भी आप बनाते हैं उस पर चार चांद लगा देता है, सब्जी में नहीं उसके टेस्ट में। बहुत ही टेस्टी, एकदम रिफ्रेशिंग ऐसा homemade kitchen king masala आप घर पे बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इससे आपका जो सब्जी का टेस्ट है, पाव भाजी है या कोई भी आप सब्जी बना रहे हैं, करी बना रहे हैं, चाट बना रहे हैं, सबका टेस्ट बहुत ही बढ़िया बन जाता है। और घर पे आप बनाइएगा, बाज़ार में बहुत आसान तरीके से मिलता है, बट घर की जो फ्रेश चीज़ों से आप बनाएंगे टाइम बिल्कुल नहीं लगता है और आप इसको आराम से बना करके स्टोर करके रख सकते हैं। तो टेस्टी ऐसा kitchen king masala आप ज़रूर से घर पे बनाइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिएगा और इसको आप इस तरह से एयर टाइट कंटेनर में भर करके रख दीजिए, वो भी बिना कोई प्रिजर्वेटिव के। आपका एकदम फ्रेश kitchen king masala घर पे रेडी हो जाएगा। स्टोर करके रख लीजिए और फिर इसका आप टेस्ट और खुशबू से पहचान लाएंगे कि कितना टेस्टी बनता है घर के कुछ ही Ingredients से। तो ये रेसिपी आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। सब्सक्राइब करिए Vidhi's Cooking को और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर से प्रेस करिए ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने ले ली है चना दाल जो है वन टेबलस्पून और इसी में मैंने ली है उड़द दाल। तो यहाँ पे आपके पास अगर स्प्लिट उड़द दाल है तो आप वो ही ले सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास होल उड़द दाल है तो वो ले ली है मैंने वन टेबल स्पून। ये सारे Ingredients की लिस्ट आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी ताकि आप बहुत ही आसान तरीके से घर पे बना सके। इसे हमें लो फ्लेम पे रोस्ट करना है जब तक ये हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाता। तो ये देखिए मैंने इसको हल्के हल्के से हिलाते हुए रोस्ट कर लिया था लो फ्लेम पे और आप देख सकते हैं हल्का हल्का से इसका कलर चेंज हो गया है। तो इस टाइम पे मैं इसको निकाल लूँगी एक प्लेट में ठंडा होने के लिए। और अब हम यहाँ पे ले लेते हैं पैन को फिर से थोड़ा लो फ्लेम पे गरम कर लेंगे। तो यहाँ पे वन टीस्पून या दस से पंद्रह काली मिर्च ले लीजिए। और अब मैं इसमें डाली हूँ वन टीस्पून के करीब लौंग। और यहाँ पे मैंने खड़ा जो धनिया होता है वो लिए हैं वन टेबलस्पून। होल मेथी, यहाँ पे जो मेथी दाने हैं हम जो बहुत ही आसान तरीके से मार्केट में मिलते हैं वो है वन टीस्पून। जीरा है वन टीस्पून। कलौंजी है जो बहुत ही आसान तरीके से मिलता है वो मैंने लिया है हाफ टी स्पून। एक है बड़ी इलायची। और अब मैं इसमें डाली हूँ हरी इलायची जो मैंने ली है सात से आठ।
और अब यहाँ पे है एक दगड़ फूल और एक है जावित्री का फूल। ये बहुत ही आसान तरीके से आपको कोई भी ग्रॉसरी मार्केट में मिल जाएगा। और अब मैं इसमें डाली हूँ अजवाइन, वो मैंने ली है हाफ टी स्पून। तो आप इसी तरह से मसाले सारे मिक्स कर लीजिए। और अब यहाँ पे मैंने सूखी लाल मिर्च ले ली है चार से पाँच, और इसे हमें अच्छे से लो फ्लेम पे रोस्ट करना है। रोस्ट करने से ही इसकी जो अगर कोई भी अंदर सीलन है या कुछ भी है तो अच्छे से निकल जाएगी। और रोस्ट करके जब हम ग्राइंड करते हैं तो वो मसाले बहुत ज़्यादा देर तक टिके रहते हैं, ख़राब नहीं होते। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हल्का हल्का सा सारे मसालों का कलर चेंज होने लग गया है। हमें इसको बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, हल्का सा कलर चेंज होने लग जाए उसी उतना ही भुनना है। तो ये बहुत ही अच्छे से भुन चुका है, अच्छे से आप देख सकते हैं हल्का हल्का सा कलर चेंज हो चुका है दाल वगैरह का। तो इसको मैं निकाल लूँगी वही प्लेट में जिसमें हमने चना दाल और उड़द दाल निकाली थी, और इसे हमें ठंडा करने रख देना है। तो यहाँ पे मैंने फिर से ले लिया है पैन और उसमें मैं ले रही हूँ वन टीस्पून राई और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का। अब यहाँ पे अलग से क्यों किया है, क्योंकि मैं भूल गई थी, तो आप अलग से ना डालें, आप उसी मसालों में इसको भी डाल दें और इसको भी इसी तरह से रोस्ट करके हम उसी प्लेट में डाल देंगे। तो ये भूलना नहीं है, गलती हो जाती है तो इसलिए मैंने अलग से करके रखा है। तो आप इसी को सेम मसालों में डाल करके रखिए और इसको भी रोस्ट होने के बाद में उसी प्लेट में डाल दीजिए और सब ये सब कुछ ठंडा हो जाएगा। और ठंडा होने के बाद में ही हम बात और मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन चुटकी या वन एट टीस्पून हींग ले ली है। इसमें मैंने ले ली हल्दी, हल्दी मैंने ली है वन फोर टीस्पून, अच्छा सा कलर आएगा उसका, बिल्कुल बाजार जैसा। उसके लिए हाफ टी स्पून मैंने ली है सौंठ, जिंजर पाउडर भी बोल सकते हैं, तो वो ले लिया है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ किया हुआ जायफल, करीब हाफ टी स्पून के करीब। ये बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है। अगर आपके पास जायफल के टुकड़े हैं तो आप उसको रोस्ट करके डाल सकते हैं। हल्का सा टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं डाल रही हूँ नमक। और अब हम इसको कर लेंगे ग्राइंड। तो ये जो मसाले हैं आप बिल्कुल जो हमारे रोस्टेड मसाले हैं वो ठंडे हो जाए उसके बाद में ही ऐड करिए। और इसको मैंने ले लिया है मिक्सर ग्राइंडर में और इसको मैं अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। और ये देखिए एकदम फाइन पाउडर हमारा रेडी हो चुका है, बिल्कुल बाज़ार जैसा कलर और खुशबू तो आप पूछिए मत, इतनी बढ़िया आ रही है, एकदम फ्रेश ताज़े घर के कुटे हुए मसालों की तो बात ही कुछ और होती है। और आप जब भी इसको कोई भी सब्जी में डालेंगे या मसाले में, परांठे में डालेंगे तो उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाने वाला है। तो आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा kitchen king masala, जो बाहर इजीली अवेलेबल है बट घर का टेस्ट बहुत ही अलग आता है, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा।
आप इतना टेस्टी मसाला घर पे बना करके स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो आपको इसको स्टोर करना है तो आप इस तरह के कोई भी एयर टाइट कंटेनर ले लीजिए, उसमें भर दीजिए और बस रेडी टू यूज़ आपका मसाला रेडी हो चुका है। एक साथ में अच्छी खासी क्वांटिटी आप एक बरनी बना करके रखेंगे तो भी बहुत महीने चल जाती है और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.